नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn News Today. आप सभी का Rcn news today channel पर हार्दिक स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से लगातार आपको ऑथेंटिक जानकारी दी जाती है, वही जानकारी दी जाती है जो पूर्णतः सही और सटीक होती है। आज है इकतीस दिसंबर, आप देख रहे हैं दैनिक समाचार। बात करेंगे टॉप न्यूज़ के बारे में। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का रास्ता साफ हो रहा है, इस पर बात करेंगे, कैसे, क्यों कह रहा हूँ, और नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आएगी या निश्चित है, लेकिन थोड़ा प्रयास करना पड़ेगा। पूरी जानकारी दूंगा, समझाऊंगा, बातों को समझिएगा, उसके बाद खुद ब खुद आपको विश्वास पड़ जाएगा कि नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती आने वाली है और आपको तैयारी करना चाहिए। ctet परीक्षा को लेकर, सिविल सेवा के अभ्यर्थियों को लेकर, केवीएस भर्ती परीक्षा तिथि को लेकर, BPSC सड़सठवीं अड़सठवीं को लेकर, UP triple S C PET और लेखपाल को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। वीडियो को अंत तक देखिए, समझने का प्रयास करिए। उससे पहले वीडियो को लाइक शेयर कर दें। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो पहली खबर के बारे में बात करने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना दोस्तों, ऑफर का आज अंतिम दिन है। अगर आप आज इसे परचेज नहीं करते हैं तो इसका प्राइस बढ़ के ग्यारह सौ निन्यानवे या बारह सौ निन्यानवे हो सकता है, पंद्रह सौ निन्यानवे तक भी जा सकता है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, दो साल की वैलिडिटी है। अगर आप दो सौ उनहत्तर रुपये में परचेज करते हैं तो दो साल आप छः सौ पचास भर्ती परीक्षाओं की तैयारी कर पाएंगे। इतने कम पैसे में आपको कोई भी तैयारी करने का मौका नहीं देगा। क्या क्या मिलेगा इसके बारे में बता दूं, आपको सत्तावन हज़ार प्लस मॉक टेस्ट मिलेगा, सत्रह हज़ार प्लस प्रीवियस ईयर का पेपर मिलेगा, बारह भाषाओं में मिलेगा, इक्कीस लाख से ज़्यादा स्टूडेंट इसे परचेज कर चुके हैं और ढाई लाख से ज़्यादा की sarkari naukari लग चुकी है। अगर आप sarkari naukari चाहते हैं, आपका सपना है, आप किसी भी राज्य के हों, उत्तर प्रदेश के हों, बिहार के हों, राजस्थान के हों, किसी भी राज्य के हों, एसएससी, बैंकिंग, रेलवे या किसी भी आयोग बोर्ड की परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो आप इसे परचेज कर सकते हैं। परचेज करेंगे आपको ज़बरदस्त यूनिक प्रश्न मिलेंगे। अगर आपका दो चार नंबर से सिलेक्शन नहीं होता है तो हो जाएगा, इतनी मैं गारंटी लूँगा, लेकिन थोड़ा आपको प्रयास करना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, Rcn coupon code का यूज करने पर आपको भारी डिस्काउंट मिलेगा। इसलिए जब भी परचेज करें तो Rcn coupon code का यूज करें, नहीं तो आपको महंगा पड़ जाएगा। पहली खबर ctet परीक्षा को लेकर है। आपको मालूम होगा कि ctet परीक्षा का आयोजन चल रहा है, अट्ठाईस उनतीस को हुआ, नौ दस को होगा या परीक्षा सात फरवरी तक चलेगी। मैं आपको बता दूं कि केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा देने आए ग्रामीण प्रवेश के अभ्यर्थियों को ऑनलाइन परीक्षा में काफ़ी मुश्किलें हुई हैं। डेस्कटॉप पर काम करने में काफ़ी अड़चन आई। कुछ अभ्यर्थियों के कई प्रश्न छूट गए। दूसरे दिन भी कठिन सवालों ने खूब उलझाया। बाल विकास और शिक्षा शास्त्र, सामाजिक विज्ञान, अंग्रेजी के प्रश्न कठिन थे, जिसके उत्तर विकल्प खोजने में काफ़ी परेशानी हुई। ऑनलाइन परीक्षा की वजह से अभ्यर्थियों को करीब दो घंटे पहले बुलाया गया था ताकि ऑनलाइन परीक्षा के बारे में उन्हें बताया जा सके, समझाया जा सके, जिससे उन्हें कोई दिक्कत ना हो।
दोस्तों, जो ग्रामीण लोग होते हैं, अगर पहली बार किसी ऑनलाइन परीक्षा में बैठते हैं, मैं ही पहली बार ऑनलाइन परीक्षा में बैठूं और कभी ऑनलाइन परीक्षा ना दिया रहूं तो मुझे भी दिक्कत होगी। तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, धीरे धीरे करके बच्चे समझ जाएंगे, घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगली अपडेट है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। दोस्तों, नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का रास्ता साफ हो रहा है। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, दशक बाद पदोन्नत होंगे प्राइमरी शिक्षक। इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण बात लिखी हुई है। इसमें लिखा हुआ है तीन लाख से ज़्यादा शिक्षक हैं प्रोन्नति की राह में। परिषदीय परिषदीय स्कूलों में तीन लाख सड़सठ हज़ार शिक्षक और सत्तर हज़ार प्रधानाध्यापक हैं। आदेश के बाद बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूलों में जिलावार प्राइमरी स्कूलों के प्रधानाध्यापकों व जूनियर स्कूलों के शिक्षकों की रिक्त पदों का ब्यौरा जुटाया जा रहा है। दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से आपको बताया गया जुलाई के बाद वैकेंसी आएगी, जुलाई के बाद वैकेंसी आएगी नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। लेकिन मैं आपको बता दूं, थोड़ा प्रयास करोगे दोस्त तो यह भर्ती कंप्लीट भी हो जाएगी। वैसे 24 के पहले तो कंप्लीट होने की संभावना नहीं है, लेकिन सुपर टेट की परीक्षा 24 के पहले हो जाएगा, यानी कि 23 के एंड तक, नवंबर तक परीक्षा होने की प्रबल संभावना है। तो कोई भी जानकारी मुझे मिलती है तो इस चैनल के माध्यम से आपको सूचित किया जाता है। इसलिए प्राथमिक शिक्षक भर्ती की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो तैयारी करते रहिए, इधर उधर आपको भटकने की आवश्यकता नहीं है, ना इधर उधर की बातें सुनने की आवश्यकता है। अगली अपडेट है यूजीसी नेट को लेकर। 13 से 22 जून तक होगा यूजीसी नेट, जिसकी तिथि जारी कर दी गई है। आपको बता दें, यूजीसी नेट जून 2023 का तिथि जारी कर दिया गया है। UGC chairman professor M Jagdish Kumar ने बताया कि साल में दो बार यूजीसी नेट का आयोजन हो रहा है। यूजीसी नेट जून 2023 का आयोजन 13 से 22 जून को किया जाएगा। इसका आयोजन एनटीए करेगा। जून चक्र के लिए विस्तृत तिथि बाद में जारी की जाएगी। एक और महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है सीबीएसई को लेकर। बारहवीं की परीक्षा 4 अप्रैल की परीक्षा अब 27 मार्च को ली जाएगी, जिसके संबंध में विस्तृत जानकारी दे दी गई है। अगली अपडेट है BPSC को लेकर। देखिए, BPSC मेंस exam का आयोजन किया गया। BPSC मेंस परीक्षा में 90% अभ्यर्थी उपस्थित रहे, जो कि आज के समाचार पत्र में बताया गया। कुछ लोगों ने हमसे पूछा, सर आठसौ का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है उसमें पद इंक्रीज होंगे या नहीं। दोस्तों, जो पद इंक्रीज होने थे उसका याचन BPSC को प्राप्त हुआ। अब आगे पद इंक्रीज होंगे या नहीं, अभी तक BPSC के माध्यम से कोई सूचना प्राप्त नहीं हुई है। अभी इंक्रीज होने की कोई संभावना नहीं है। आगे इंक्रीज होता है तो इस चैनल के माध्यम से आपको सूचित कर दिया जाएगा। वैसे पद बढ़ने के चांस दिख रहे हैं, लेकिन जब आयो BPSC को कुछ प्राप्त नहीं हुआ अभी तक, कोई ऐसी सूचना नहीं, तो मैं आपको क्या बता दूं। जैसे सूचना होगा मैं आपको इस चैनल के माध्यम से सूचित कर दूंगा।
अगली अपडेट है, शिक्षा लिपिकों की पदोन्नति का रास्ता साफ हो गया है। 48 वर्षों बाद यह रास्ता साफ हुआ है। 48 वर्षों के बाद शिक्षा लिपिकों की पदोन्नति का रास्ता खुला है। राज्य सरकार ने ऐसे लिपिकों को कम से कम तीन पदोन्नति देने का फैसला किया है। पिछले दिनों कैबिनेट ने इस प्रस्ताव को हरी झंडी दे दी। ये लिपिक क्षेत्रीय उप शिक्षा निदेशक के कार्यालय, जिला शिक्षा कार्यालय, प्रशिक्षण महाविद्यालयों के साथ साथ जिला स्कूलों में नियुक्त हैं। हैरत की बात तो ये थी कि इनकी केवल नियुक्ति होती है। तो मैं आपको बता दूं, पदोन्नति का जो रास्ता साफ हुआ है, जो फैसला सरकार के द्वारा लिया गया है, इससे लिपिक काफ़ी खुश हैं। अगली अपडेट है, सिविल सेवा अभ्यर्थियों ने निकाला मार्च। आखिरकार मार्च क्यों कर रहे हैं सिविल सेवा के अभ्यर्थी, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। संघ लोक सेवा आयोग की सिविल सेवा परीक्षा के अभ्यर्थी शुक्रवार को परीक्षा में छूट देने की मांग करते हुए सड़क पर उतरे। इन लोगों ने मंडी हाउस मेट्रो स्टेशन के पीछे सफदर हाशमी रोड पर मार्च निकाला। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि कोविड काल में सिविल सेवा की तैयारी करने वाले अभ्यर्थी बुरी तरह से प्रभावित हुए। ऐसे में सरकार को दो अतिरिक्त अवसर देने के साथ आयु सीमा में छूट देनी चाहिए, लेकिन सरकार देने को तैयार नहीं है। दोस्तों, सरकार जब देने को तैयार नहीं है, यूपीएससी देने को तैयार नहीं, यूपीएससी देने को तैयार नहीं है, तो आखिरकार कैसे अभ्यर्थियों को छूट मिलेगा? इस पर सरकार को एक बार विचार करना चाहिए और इन अभ्यर्थियों के बारे में सोचना चाहिए। कैरियर तो कैरियर होता है, किसी अभ्यर्थी का कैरियर, कैरियर सरकार के द्वारा बिगाड़ा नहीं जाना चाहिए। जो आपदा आई थी वह प्राकृतिक थी, मनुष्य के द्वारा निर्मित, चीन के द्वारा निर्मित, लेकिन उसमें इन अभ्यर्थियों की गलती नहीं थी। इसलिए आप सभी को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। देखिए, सरकार नहीं चाहेगी तो आपको अवसर नहीं मिलेगा। वैसे सरकार से मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आपको अवसर दिया जाए। अगली अपडेट है, हृदय, मधुमेह, कैंसर, एंटीबायोटिक दवाएं, यानी कि जो हृदय रोग, मधुमेह, कैंसर की जो एंटीबायोटिक दवाएं थी उनके दाम में कमी आई है, यानी कि एक सौ उनतीस दवाओं की कीमतें घटाई गई हैं, जिसका डाटा यहाँ पर है। अगर आपको इसका डाटा चाहिए तो मैं टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट कर दूंगा, टेलीग्राम पर जाकर देख लीजिएगा। यहाँ पर देखिए कैलेंडर के बारे में जानकारी दी गई, जो कि टेलीग्राम पर मेरे द्वारा पोस्ट किया गया है। एसएससी के द्वारा कैलेंडर जारी किया गया दो हज़ार तेईस चौबीस का। यहाँ पर देखिए, अगर आपको इसको पढ़ना है तो टेलीग्राम पर चले जाइए, वहाँ पर मेरे द्वारा पोस्ट किया गया है, आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, आप इसे पढ़ पाएंगे और डाउनलोड भी कर पाएंगे। अगली अपडेट है केवीएस परीक्षा तिथि को लेकर। केवीएस परीक्षा तिथि की घोषणा कब होगी? देखिए, अफवाहों का बाजार गर्म है, ठंडक के महीने में गर्मी पैदा की जा रही है, आपको मालूम होगा। इतना जल्द परीक्षा, सभी के जहन में एक सवाल है। दो जनवरी तक आवेदन, उसके बाद संशोधन, आखिरकार पंद्रह से बीस दिन में परीक्षा कैसे आयोजित होगा, सभी के जहन में यह भी सवाल है। ctet की परीक्षा सात तारीख को समाप्त हो रही है, क्या आठ तारीख या नौ तारीख से परीक्षा आयोजित की जा सकती है? इधर नेट की भी परीक्षा है। तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, आज मैं इसके बारे में जानकारी कलेक्ट करूंगा। मेरे द्वारा कहा गया है कि पंद्रह मार्च के बाद परीक्षा आयोजित की जाएगी, लेकिन वास्तविक देखिए, यह जो जानकारी मेरे द्वारा दिया गया कल, यह मेरे द्वारा तीन चार महीने पहले कलेक्ट किया गया था, तीन चार महीने पहले।
यह भी बताया गया था कि विज्ञापन कब आएगा। तो तीन चार महीने पहले जो जानकारी दी गई थी सेम टू सेम वही हो रहा है, लेकिन अभी एक भ्रम की स्थिति सभी के दिमाग में पैदा हो गया है कि फरवरी माह से exam शुरू होगा। फरवरी में इतना जल्द क्यों, आखिरकार क्यों? देखिए भैया, परीक्षा कभी भी कराया जा सकता है, हमें तो कराना नहीं है। दिक्कत होगी तो सभी को दिक्कत होगी और नहीं दिक्कत होगी तो किसी को नहीं दिक्कत होगी। तो वास्तविक क्या है, आज जानकारी कलेक्ट करूंगा। मैं इतना ही पूछूंगा कि परीक्षा तिथि की आधिकारिक घोषणा कब तक की जाएगी, क्या परीक्षा जो तिथि है वह निर्धारित की जा चुकी है या नहीं। जो भी जानकारी मुझे मिलेगी वीडियो के माध्यम से मैं आपको सूचित कर दूंगा, इसलिए आपको वेट करना पड़ेगा। आज शाम तक मैं आपको बताऊंगा कि केवीएस की परीक्षा की notice, परीक्षा तिथि की notice इस महीने के किस वीक में आने की संभावना है, किस वीक में आ सकता है और परीक्षा कब कराने की तैयारी चल रही है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को पूरा देखना, जिससे आपको पूरी जानकारी समय समय पर मिलती रहे, क्योंकि आप लोग अधूरा वीडियो देखते हैं इसलिए भटकते रहते हैं और भटकते आत्मा को कहीं स्थान नहीं मिलता है। हमारी आत्मा भटके तो कहाँ स्थान मिलेगा, इसलिए भटकिए मत, भ्रमित मत होइए। ठंडक के महीने में गर्मी पैदा की जा रही है और गर्मी को सहने की क्षमता आपके अंदर होनी चाहिए। वैसे फरवरी मानकर आपको तैयारी करनी चाहिए। अगर लोग बता रहे हैं, हो सकता है उनकी जानकारी सही हो। जब मैं जानकारी कलेक्ट करूंगा तब मैं आपको बताऊंगा। अगली अपडेट है UPSSSC PET को लेकर। देखिए पीईटी का result मेरे द्वारा बताया गया चार पाँच जनवरी 2023 तक कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद result आएगा। result कब आएगा? पंद्रह जनवरी के आसपास मेरे द्वारा कहा गया अधिकतम जनवरी के थर्ड वीक में आपको result देखने को मिल जाएगा। पीईटी का result जारी होगा। लेखपाल का result कब तैयार होगा? लेखपाल का result जो है जनवरी माह में तैयार हो जाएगा और फरवरी माह में इसका result घोषित कर दिया जाएगा। मामला जो कोर्ट वोर्ट में है वो अभी समाधान हो जाएगा, उससे आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। तो जितने भी लोग पीईटी परीक्षा में अच्छे अंक लाए हैं उन्हीं का कल्याण होना। क्यों? क्योंकि अब की बार कट ऑफ हाई जाएगा हर भर्ती पिछले की तुलना में। हर एक भर्ती के विज्ञापन के बाद जब आप आवेदन करेंगे, उसके बाद जब कट ऑफ आएगा तो आपको समझ में आएगा वास्तविक सर ने सही बताया था, इस चैनल के माध्यम से सही बताया गया था। इसलिए अभी से तेईस की तैयारी में जुट जाइए अगर आपके नंबर कम है, क्योंकि नंबर कम है तो किसी भर्ती में अप्लाई नहीं कर पाओगे। इसलिए तेईस की तैयारी में जुटोगे पीटी तेईस में तो हो सकता है कि चौबीस में आपका कल्याण हो जाए। इसलिए कल्याण करना तो अभी से तैयारी में जुटना है। तो इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी देता रहता हूं। सही सटीक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको टेक्स्ट बुक के टेस्ट सीरीज को परचेज करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। दो सौ उनहत्तर में छह सौ पचास भर्ती परीक्षाओं की तैयारी आप कर पाएंगे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। Rcn coupon code का use karne par आपको Bhari discount मिल जाएगा।